राजबीरी बहुत बड़ा अमीर परिवार का तीन भाई का है। काशिव परिवार का है। तो तीन भाई। बाटकर लगा भाई ब्राहमन परिवार के तीन भाई हम लोग पाद सारे सुक्तरें हैं। दान का कोई कामी नहीं है, ऐसे हम लोग ब्राहमन पारिवार के भी हैं, लेकिन हम लोग का सारे सावभाग्ये, फिर भी मुझे ये सावभाग्ये का साफल नहीं दिखाई देता है, ये दान से आज साब मुझे क्या मिला, तुमको क्या मिला, हमारे पास पारिवार, बाल, तक ते रहता है, क्या तो कुछ कमी दिख रहा है, ऐसे करें कि बाताया, भाईया, अब क्या करना चाहते हैं, तो उर्वेल काश्यप ने बताया, मैं चाहता हूँ, घरदो अर्तियाग करें कि सांती खोजना चाहता है, तो ठीक हम लोग भी आएंगे, ऐसे करें कि बहुत लाख पुल्ट,000 लोगों को अपना संपाथि साथ दान दे लिया, जामीन, जायदार, सब दान दे जोती हुआ अंगे लोग जमिनों देखर कि निकल पड़ा उनके साथ साथ- भणा भीयाक cud provide 500 लोग चेली लोग mister मन्जला भाई के साथ 300 लोग का आ गया चोट मांदिर है न उसी एरिया चुन लिया हमको यह एरिया अच्छा है तो गया काश्यब चुन लिया विश्मुपाद मांदीर जहां है वहां मेरे लिए अच्छा है उस्ता में जंगल था नदी के किनारी था वहां मेरे लिए अच्छा है नदी काश्यब चुन लिया सारस्थिति मांदीर है ना सारस्थिति मांदीर वो चुन लिया सारसिति मंदरी के पास, गया काशिप गया चुन लिया है, क्योंकि गया काशिप के नाम से गया नाम आ गया है, तो गया काशिप विष्टुपाद मंदरी के जगा चुन लिया, इसके वाद क्या हुआ, अभी लोग पुरा फेवस हो गया, जाजिवा गया रख फोर चाल जाए हम जाएंगे उर्वएं लाम मुझे वहां कुछ काम है किसेसी मिलना है अल्वासर फिरा फेमस स्वे मं अगंद मेन हर जागएं बगवान बुद्ध पर चेम hast tua फेमस ना ठाक करें, वो ऐसे बराबर जैसे सबी लोग विज्जत करता है, तो उर्विल काश्यप इदर आ गया, आनिक बाद आसमान से यहां तक आगर यहां से पैदल आने लगा, आनिक बाद एक स्ट्रमन आ रहा है, आखे से यहां, ठीक है, आपके हम भी ठीक है, बहुत दूर से हां, हम वारणासे से आया, हमको इदर एक दिर रूपना है, नहीं नहीं यहां रूपने का कोई जगा नहीं, सारे खुटिया भरा हुआ है, हरे खुटिया में मेरे छेने लोग हैं, रहने का कोई जगा है यह नहीं, कोई ना कोई जगा तो होगा आपके पास, एसा तो कोई जगा कीयों कि आपको खाथ्रनाक है जहरिखव टाथ वह दीव्यचासाप वह गुस्सा करने वाला है उसके साथ कोई नहीं रह सकता है और आपका अनुमति है क्या करें झौ Мих他ोर रही आप क्या किरें फिर फिर से बाता है लेकिन और एक बार सोचिए श्रमान गोतम जी उदर बहुत बड़ा खातरनाक साप वो चोटा मोटा साप नहीं है डेंजरस है यह से फिर भी बगवान बुद गुफा के अंदर गया अंदर जाके बैठ गया साप उपर से गुफा के मेरा कुटिया में आगर कि यह बैठ गया यह कौन है यह चोटा मोटा दीखता नहीं तरह थाकत्वर दीखता है इसलिए इसको हम सबसे पहले बहुत बड़ा फन निकाल के डरा के भागा दूंगा फन निकाल के डराया बगवान मुस्कुरायन लगा फिर क्या कि हम डरा तो नहीं सबसे अच्छा है हम अपना मुँ से विष्दुआ निकाल दूंगा विष्दुआ निकालते ही या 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 थ भाग जाएगे या मर जाएगा दोने से कुछ न कुछ होगा फिर साब पुरा दुआ निकल नगा पुरा कुटिया बाहर के बाहर दूआ फेक रहा है यसे बोलकि बगवान बुध्द किया किया अपने से दुआजाद निकलने लग से नागी औो चक्रा आने लग निकालते निकालते सूबा होते होते हैं सब सान्त थे तभी लोग आग देख लिया दुए देख लिया उर्योड काशिब बताया देखो आश्मान तुम लोग जाकरें के उदर हिए लाक्टी त्यार कर दो नाधी में चामन गोटम कांति शांसकार करना है चलू करें कोट्या के प्र बाहर आगया जिन्दा है कैसे हो गया इसके पात्र से साप निकाल यह आपका साप ने यह ले जाए इसे किरें चोड़ दिया फिर इसाप चला गया जंगल में पिर उर्यकाश्व ने सोचा सच मुच में यह तो ताकत तो उसे ज्याद थाकत लेकिन यह अरहनत नहीं है मैं मैं आरहनत हूं यह आरहनत नहीं है बगवान को देख लिया मन अरे मुर्क इसको अभी तक नहीं समझा इसके बाद आप और इसे गुफा मतला खूटिया जेसा था गुफा नहीं पैर इसके बाद यह काशेप काशेप ने सोचा आप कामिस्का थाकत को देख लिया लेकिन हम दिखाऊंगा ने इसका ताकत देख लिया है यह से रहोंगा नहीं तो मेरा इजडाउन हो जाएगा हम तो इतना बड़ आदमी है भगवान देख लिया तब काश्यप ने बताया आप इदर ही रहिए हम लूग हमेशा बोजन की व्यवस्ता करेंगे उसी दिन रात में चार महन देवताओं यानकी विरुदे विरुपक्त दत्रस्ट वाइसों चार महन देवताओं पुरे इसी एरिया प्रकाश करके उदर बागवान बुद्धी कुटि पर आगया आकर कि आने के बाद पूरा नामन करके प्रदस्टिना करके चले गए यह देख लिया कौन उर्विल काशिप देखने के बाद सोचा क्या आश्चा रही हर दिसा चमक गया इसके बाद सुबह जाके बाद आया श्रमन गोत्म जी भोजन तेयार है लेकिन हम एक अधितरा चमक रहता कि यह इधर कोई आया जैसा देख हमको लागा बताय काश्च वो चार महंदेवतां आकर के मेरे पास आ गया आपके पास क्यों चार महंदेवतां आता है मेरे पास इसलिए आता है ग्यान सुनने के लिए एसा है तो यह सोचने लागा इस रमन गोत्म से ग्यान सुनने के लिए देवतां भी आता है एसा है तो यह स्रमानगोतम कोई चोटा मोटा नहीं महां उर्दिमान है महान बाव साम्पान नहीं लेकिन मेरे जैसा अरह INTHS नहीं है कि इतना भी महान बाव हो लेकिन मैं हूँ आरह INTHS ये आरह INTHS नहीं है उस दिन रात में पीचले दिन रात से ज्यादा बहुत बड़ा प्रकास आगया बगवान बुद्ध कुटिया के पास वो हैं देवताओं की राजा देवराथ इंद्र बहुत चमाकते चमाकते बगवान बुद्ध के पास आगया उरूल काशिप यह देख लिए क्या अस्टेर हो रहा है यह तो खालरात के प्रकास से भी ऐगया वो क्या था वो और कोई नहीं है वो देवराच इंद्र है तो देवराच इंद्र है वो तो देवलो का Dee Ahama cup के पास क्यों आया काश्यप मेरे पास इसलिए आया कुछ ज्ञान सुन करे की मन प्रसान करने के लिए और कोई कारान के लिए नहीं आया इसा है तो यह सोच रहा था, इसा है तो देवलोग का मालिक, देवराज इंद्र जी भी इंसी ज्ञान सुनने के लिए आता है, इसा है तो श्रमन गोतम छोटा मोटा नहीं, महा रिद्धि मान है, महा नुबाव संपान है, लेकिन ये आरहांत नहीं, मैं हूँ आरहांत, ये कुछ ना रिद्धि सीत दिखाय फिर भी मैं हूँ आरहांत ये आरहांत नहीं, उसी दिन रात में पिछली रात से विज्यादा पूरा एरिया पूरे बोद गया पूरा जीला प्रकास में होने लगा उसी दिन इंद्र जी का आलोग से विज्यादा बढ़कर एक आलोग आ गया वो है सहांपती ब्रह्मराज यान कि महा ब्रह्मजी उसी दिन आ गया इतना सार बड़ा प्रकास हम कभी नहीं देखा एक दाँ सूरज उग गया जैसा एक दाँ सूरज लागता है गीर गया उनका कुटिया के अंदर फिर दूसरी दिन भी आके रिके बोजन किर्णी मांतर ने किया चली लेकिन हम कूछ पूछना था काल रात सबसे बड़ा आलोग वो क्या था बताया काशिप वो आप देखे हैं सहांपति महा ब्रह्मराज को देखे हैं और कोई नहीं आप नमन किये थे उनको मेरे नाम से प्रदक्शना किये उनको नहीं हमें नमन करने के लिए आया आपको नमन करने के लिए क्यों आया वो तो सबसे बढ़कर है पूरा हम से भी बढ़कर नहीं वो प्रोचन सुनकर मेरे साथ धर्म की चर्चा करके कुछ कारण जानने के लिए आया है आकर प्रसान होके चले गए फिर सोच लगा ये श्रमन गोतम से प्रोचन सुनने के लिए सहंपदी ब्रह्मराज भी आता है ये श्रमन गोतम कोई चोटा मोटा नहीं है महा रिद्धिमान है महान वाव सामपान है लेकिन मैं हूँ आरहात ये आरहांत नहीं है पिर ये एक पेड़ की नीचे बैठ की सोच रहता कल मेरे आश्रम में बहुत बड़ा याग्य है उसी याग्य के लिए आंग मागद दोनों देश के लोग बहुत सारे गिफ् सतकार यश्कीर्ती पराप्त होता है लेकिन ये इस्रमान गोतम उसी तरफ में है जहां याग्य करना है अगर कल सबके सामने आकर के श्रामन गोतम को रिद्ध दिखाया तो याग्य में आने वाले सारे लोग मुझको छोड़के इनके उप्र स्वेदे प्रसान हो जाएगा ऐसे हो गया तो मेरा लाबसातकार सब घट जाएगा इनको सारे लाबसात्कार यश्किर्थ प्राप्त हो जाएगा वो मेरे लिए अच्छा नहीं है अगर काल स्रमन गोतम नहीं आया तो अच्छा है बगवान बुद्ध जी उनका मन देख लिया उसी दिन उर्वेर काश्य पकास्रम नहीं आया उसी दिन चले गए उत्तरकुरु देश में उत्तरकुरु देश में चले गए उत्तरकुरु में वहाँ है वाइसराउन देवराज है ना वहीं आनोता थ्ट विलन आओने बाहनस्रूर मान-सरूर रिखत फीह सका का लोगा न्याद की। कि लुटकी के स्री लंका बागाउनुष चले गए उसी दीन वे गशक्र मान-सरूर्य वी जाकर उनिेक जाकर वह उसी दिन , पुर्णिमा दे ता पिर सोचने लगा बहुत अच्छा हुआ आज रवन गोतम नहीं आया मेरा इजद बच गया जाएंगे आज बहुजय के निमा तरंग करेंगे पूचा आप खाल राथ बहुजय के लिए आया क्यू नहीं हम लोग पुरा इंतजार किये थे बहुत सारे खाना बच गया साथ फे बहुत अलग से रख दिया है आप क्या निता आप आया कहा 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 गये थे खल कहा शिर अब भी आप वह इसा बोर रहा है जब याग्य के पहरे दिन आप केसे सोच रहे थे खल मेरे आश्रें बहुत बड़ा याग्य हैं चमन गोतमा कोई रिदी दिखाया तो सबी लोग फस जाएंगे तो मेरा लब सच कर खाम जाएगे इसलिए खल नहीं आया तो अच्छाए सोचा की नहीं इसलिए मैंने क्या किया उत्तर कुरू देश में चले गए जाकर के मान सरुवर के पास बहुजन करके आज जंगल में दिखान करके आये हैं तिर सोच लगा है ये श्रवन गोतम दुसरों का मान भी पढ़ सकता है जो सोचता है वो बता सकता है एस है तो जरूर ये श्रवन गोतम तो कोई चोटा मोटा नहीं है तो आप बढ़कर है महान है इसके बाद क्या हुखाता कम बताए आप फिर सोचा दूसरों का मान भी बैकिन मेरे जैसे आरहांत नहीं है पिर भगवान बुद्ध ब्होजन करके चले गए गये आगसी हिसा हमारे पास नहीं है हम कहा यह वस्तर दोएंगे तुरंध भगवान बुद्धर की मान पढ़ लिया इंद्र जी इंद्र जी थुरंध आकर की अपने हाथ से जमिन खोड दिया खोड के एक पोखर बनाया, पोखर बना के बगवान बुद्धी जी के पास गया, जाकर बताया, हम एक पोखर बना लिया मेरे हाथ से, वस्तर हमें दे दीजी, फिर सोचा, ने वस्तर उदर दो सकता है, फिर बगवान दो सोचा किसके उपर रख के हम दोएंगे, जामी नीचे रख दिया तो बालू लग जाएगा, फिर इंदर जी वस्तर विचार देख लिया, देख के तुरांग क्या किया, एक पत्तर लाके रख दिया, फिर उसी काल पत्तर पे बगवान बुद्धा वस्तर दोया है, फिर सोच रहे थे, हम पोखर उतर गया, केस पोखर से उपर जा हुए थे, आकर के बगवान बुद्ध को उपर आने के लिए बगल में एक पेड को जुका दिया, इसके बार अभी तो ये वस्तर पाईत्य कर दिया, कहां सुका देंगे, फिर इंदर जी ने क्या किया, बहुत बड़ा एक फारोत बनाया, बगवान बुद्ध जी वस्तर य यहां सुका दिया, दूस्तर दिन सुबा, भूजन तैयार किर चुरुएल काश्य बगवान बुद्ध के पास आके बाद आ गया, आने बाद बाद बाता है, क्या आश्चार है, ये पोकर कहा से यहां आ गया, स्रेमन गोत्म जी, काल इदर एक पोकर नही था, और ये बड़ हुआ है, वो केसे हो गया, हवाने पर भी पेड का डांगी जूपता नहीं, थाता ये बहुत बड़ा परवत कहा से आ गया, परवन इतना चेंज हो गया केसे, फिर बागवान बुद्ध जो कुछो सब में उर्वेल काश्यप को बताया, सोचा, देवताम भी ये श्रमन गोत स्रेश्टे उत्तम हैं, लेकिन मेरे जिसा अरहंत नहीं है, दुसरी दिन भी बहुजन तेजार करेके भगवान बुद्ध के पास आया, बताया, चली बहुजन करेंगे, इसके बाद बताया, काश्यप आप आगे चली, हम पीचे से आएंगे, फिर उर्वेल काश्यप आगे जाने के बाद, बागवान बुद्ध तुरंद रिद्धिबाल से हीमाले में चला गया, हीमाले में है एक जामुन का पेड, जामुन का पेड से फल तोड़ दिया, जामुन का पेड के चलते भारत को जामुन द्वीप हो गया, जामुन का पेड अभी तक है, वो पेड इंद अंदिया का चात्र जैसा है इसलिए उसी पेड जिस देश में उसी देश को जांबुद्धीब कहता है वो पेड अभी तक है वो जामुन का पेड़ से खार ठोड़ दिया थोड़की काशिप आने से पहले बगवान पुद्ध जहा आसे ने वहाँ आके बैठ गया यह क्या कमाल है हम आपसे पहले निकल गए ते आप कैसे मुझसे पहले आ गया बताया आप निकलने के बाद हम सीधा हीमाले में गये हैं यह देखिए हम जामुन का पेड़ से एक फल भी तोड़ यह बहुत मीटा है सुगंध है अगर आप चाहेंगे तो खालेजी इसका बताया यह तो आप ही लाए हैं इसलिए आप ही खालेजी मुझे को जरूरत नहीं फिर सोच ने लगा यह स्व्मान गोतम तो रुद्धिमान है बलसंपन है शक्तिशाली लेकिन मेरी जैसारहंत नहीं वैसे कामला थोड़के लाया वैसा हिमाले से एक आम थोड़के लाया वैसा वैसा किया पिर और एक दिन बगवान बुद्ध निवांत्रमित करने का बताया आप जैए हम आएंगे फिर बगवान बुद्ध गाये था थावतिंस देवलोपने जाकर कि परसा तो एक फूल है सिर्फ थावतिंस देवलोपने फ़रता है उसमें से फूल ठोड़की वापस काशय पान बगवान बुद्ध वहां गये जाने का सोच हमसे पहले केसे आया गया तब बताया हम देवलोपने जाके आये हैं फिर भी वह सुधरा नहीं एक दिन क्या हुआ उर्वल काश्यप के छेले लोग एक दिन और जटी लोग के साथ बहुत बड़ा पूजा के लिए लाकडी काट रहा था कितना भी काटो, कितना भी मारो, मारो, फिर भी लखडी ठूटता नहीं है सावी लोग मारता है, मारता है सावी लोग सोच में, उर्वेल काशफ सोचा है ये तो जरूर शमन गोत्ताव का कोई ना कोई रिद्धी है इसके बाद उसी बगल में बगवन बुताकर के पूचा काश्यप में लकड़ी काटूं ठीक है काट दीजिए सारे लकड़ी कट जाएं एसा सोचते ही पांसो लकड़ी टूट टूट हो गया इसके बाद सोच रहा थे इस्वान गोतों को महान बाव संपान है हम लोग कितना वी मार फिर भी टूटान एक बी एक सोचते ही ठूट गया है ये तो चौटा मोटा नहीं बहूत शक्ति साली लेकिन मेरे जैस आरहांत नहीं कितना अब ही शक्ति साली हो मैं हूँ आरहांत ये इसके बाद सबी लोग तेयार हो गया लखडी लेकर की अगनी पूजा के लिए लेकिन कीतना भी जलाए जलाए जलता नहीं सोचा ये भी बागवान बुद्ध की श्रमन गोतम का चीज है बताया हम आग जला दो ठीक है जलाए फिर बागवान बुद्ध सोच रहते सारे आग जल जाए सबी आग जलना सुरु हो गया पिर भी सोचा शक्ति साल है लेकिन मेरे जैसा अरहंत नहीं आग अगनी पूजा कतम होने के बाद अब इस अभी लोग कोशित करें अगनी बुजा आने के लिए लेकिन बुजता नहीं है तब सोच रहते है तो जरूर श्रमन गोताओं का आश्चा रहे है तो हम भुजा ले हाँ बुजा दीजी आग भुज जाए तुरांट भुज गया सोच रहते है तो बहुत आश्चा रहे लेकिन में आरहंत वे आरहंत नहीं है और एक दिन क्या हुआ उर्वेल काश्य पापना पांसो चेले लोगों के साथ नदीम इस नदीम इस तरफ हम लोग जो जहता ना इसलिए हम वहां खड़े थे उसी जगा पे उतर के ठंडा में यानिक इसी मोसम में इसी मोसम में पाप धोने के लिए डूब रहा था अभी वेसे गंगा जी के पास जाके पाप धोने के लिए डूब रहा था अरे ठंडा बहुत ठंडा बोल बोल के उसी जगा पे बगवान पूद आया आ करके अपना विद्धिबाल से पांसो क्या बुसरी आ बुर्ची बुर्ची बना दिया पांसो बना के नदीम ही बना दिया बनाने कवाद सबी लोग का आ क्या आशे है इदर एक बहुर्ची नहीjsk था आभी बांसो आके से आगया ज़रूर ये तो स्रमन गौतम कहीं काम है ये तो श्रमन गौतम कोई चोटा मोटा नहीं ही सरो शक्तिशाली है सब कुछ हैं लेकिन मैं हूँ अरहन्त ये अरहन्त नहीं है उस समय बारी सुरुवात हो गया बारी से हर जगा भर गया ये नदी भर गया उसके कारण ये पूरा हर जगा पानी आ गया पानी से हर जगा भर गया भगवान बुद्ध जहां आते पूरी एरिया पानी से डग गया भगवान बुद्ध जी अपना रिद्धी बाल से जहां रहा थे सिरी वहां पानी हटा दिया वहां पे पानी नहीं आता है दिवार बना दिया जैसा लेकिन दिवार दीखता नहीं पा पाक का स्रमान गोत्म चला गया बेचार चला गया फिर और किसी के साथ एक बोट तैयार करके बगवान बुद्ध को बचाने के लिए चिला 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 क्या रहा था महास्रमान जी आप कौन है बचा ये तोड़ा सा आवाज दे दे जहाम लोग कहा गए आते हैं देख लिया भगवान चाक्रवन कर रहा है वो भी पाने के बीच में कही पाने एक बुंदा भी नहीं उनके पास आस्चा रहे हैं श्रमन गोत्म सच्मुच में वही आप है या कोई देवता है काशप मैं हूँ और कौन श्रमन गोत्म में इसमें आ जाए तो आपको कोई कश्ट नहीं नहीं मुझे कोई कष्ट नहीं है था वस्वासरत साच मुझ मास्चर ही इस्टरवन गोत्म जी कोई चोटा मोटा नहीं है लेकिन महानबाव संपन है लेकिन मेरे जैसा अरहनत नहीं है भागवानबु सोच रहती है ये मूर्क आद्मी इतना प्रातिहार दिखाया कितना थीन हजार पांसो अब ही हम थोड़ा बताए हैं थीन हजार प्रातिहार दिखाया थीन हजार पांसो प्रातिहार दिखाने के बावजूद भी इसका घमंड है ये अरहनते नहीं है ये इसका मान में जो नहीं है वो ऐसे एक अरहांत केसे आ गया इसे विचार विचार इसका मान में केसे आ गया अब समय आगे इसको सच सच बताने का सीध बता है महाकाशित तू बोल रहा है न हमेशा अरहांत है में अरहांत है सच मुझ में तुम तो अरहात्त के बार में जानता ही नहीं है, अरहात्त की मारगे के बार में भी नहीं जानता है, तो केसे अरहात्त हो जाएगा, ये सुनते ही, उर्वेल काश्य पे इदाँ शोक हो गया, इदाँ छोक गया, तूरहात्त गिर पड़ा बागवान बुदिचारन में, गिर क तोड़ आप पहले क्यों नहीं बताए अभी हमको सब समझ में आ रहा है सच मुछ मेरे पास कुछ नहीं है क्रिपा करें कि मुझे अपना सिश्य बना लीजिए मुझे भी उरास्त बताईए इसके बाद बताया पिर नहीं नहीं काश्यप आप तो 514 लोग का मेन हैं इसलिए अ उन लोगों का विचार के बारे में तोड़ा देना चाहिए उन लोग क्या बोलता है उसके बारे में हाँ ठीकी ठीकी हम आएंगे जाके बताया आश्मान मैं तो स्रमन गोतां के पास्चीवर पहनूंगा अगर आप लोग जो चाहिए वो करिया रहना तो रही जाना तो वलत रास्ता बेजा रहा है इनका रास्ता से ही है हम आपको बोलने में तोड़ा सा अजीब सा लगा क्योंकि आप मेरा गुरुजी है इज्जत है हमारे दिल में गुरु के प्रति इसलिए हम लोग चुप हो गये थे हे गुरुर हम सभी दिल से बहुत पहले चला गया अभी थ तपाश्य वास्तर हाटा दिया सबी लोग आगया आपके पास हम लोग चीव और पहन के उपसमपन होना चाहता हूं फिर सबी लोग एही बिक्षु बहाव से उपसम बिक्षु बाणगे एही बिक्षु मतलब खपड़ा नहीं है लेकिन बगवानुद बताते हैं एही बिक मतलब बिक्षु आजाईए एही मतलब आईए बिक्षु एही बिक्षु ऐसे बोलते हैं अपने आप सारे सब काट दाड़ी है तो काट जाता है चीव और अपने आप आता है पात्रस जो बंते जी के लिए जरूरिए सब कुछ अपने आप प्राप्त होता है उपसमपन करना जारूरि उसके लिए अलग पुन्य है हमको याद नहीं क्या पुन्य है फिर सारस्तिति मंदर के पास है नदी काशिब नदी काशिब नदी काशिब का एक चेला पाने में कुछ काम करता समय देख रहा था में उड़िल काशिब उदर से थपाश्वी का परिश्कार आ दोड की जाके बाद आया तुरा निकाल दिया अरी मेरे भाई को कोई ना कोई काश्ट है पूरा कोई ना कोई काश्ट चलो चलो करके साभी 300 लोगों के साथ आ गया तो नादी काश्ट यहां आ गया यह तो मेरे भाई भागों को दिखेला के से बन गया भाई या काश्ट जी हम लोग का यह जाटिरता से बिजाद आपको इतना महान होगे भागों श्रमन गोतम का यह परवर्जा बताया मेरे भाई ये सब बखवास है फालतु है बेकार है क्या प्राप्त हो गया कुछ नहीं यही ही रास्ता ये सा है तो भाईया जो कुछ बताता है वो सब सही है मुझे भी चरूरत नहीं है इन लोगी क्या किया सारे बाल दाड़ी सब काटके बगवान बुद्ध के पास जाके रहे कि चीवर पहन लिया तब बगवान बुद्ध एही बिक्षु बताया तब सबी लोग बिक्षु बन गए फिर गया काशे विष्णुपाद मंदिर के पास वहां उनलों देख ले आ रहा है साब लोटा साब तंबाकु गांजा का पीने वाल और बाल सब डह के आ रहा है पापका कोई ना कोई कश्ट उनलों भी आ गया आके पुरा डाटा थे क्या पागलपना होगे आप दोनों को फिर बताय नहीं ये पागलपना नहीं है हम लोग कितना समय तपाश्या के कुछ प्राप्ठ हो गया है कुछ नहीं बेकार की रास्ता है सारुस्रेष्ट रास्त आरेष्टांग एक मार्ग थथागत के पास है अई है उनलों भी चीवर पहन लिया इसके बाद सभी लोगों को भगवान बुढद जी गयाशीर्ष पर ले गयाशुरस कहाँ है गयाशीर्ष मंगलगाउर के पास मंगलगाउर है ना उसी एरिया में अभी हिंदु मंदिर है उससे में गयाशीर्ष कहा गया है वहाँ जाकर आदित परिया उपदेश दिया है आदित परिया सूतर उपदेश देकर देने के बाद सभी हजार एक हजार तीन बनते जी हैं सभी बनते जी गन अरहत्त के प्राप्त किया तो यही चीज हुआ है अब इसे चब्विस सो साल पहले इसी जगा पर वह यही जगा है समय बदल गया पर्यावरन बदल गया नदी बदल गया उसे में पूरे नदी में पानी आ रहा था सब चेंज हो गया लेकिन जगा तो जगा ही अब तो बचा हुआ है आभी नादी काशव का मंदीर था सारसुति मंदीर के पास सब खतम हो गया अभी सारसथी ते माता जी की नाम से माना जाते है वहाँ गयाकाश्य पोर आरहंत लोक रहते थे विष्णुपाद मंदिर में वहाँ सारे बागवानबुति मूर्ती को हटा के असामराथासोग शिलालेक लिख दिया सारे शिलालेक खटा के एक नया मंदिर बन जहां बागवानबुत इस्नान किया है वो पोकर का नाम वेतर नहीं है अभी वेतर नहीं कहता है उस समें दूसरे नाम था उसी पोकर उसी बागवानबुत नहाते थे सब सब बदल गया है लेकिन इतिहास अभी भी शाक्षी देता है सबूत है तो इसी जगा पे बहुत सार देवतां आये होंगे आसमान में, भगवन दर्शन किये होंगे, लाग लाग लोग उर्वेल काशिप अरहंत बांत जित्यादी, नदी काशिप, गया काशिप, अरहंत बांत बांत जित्यादी, सारे लोग को सेवा किये होंगे, सबी लोग को खुशी हो गया होगा, बहुत पूरे देव ब्राह्म मान व जगत में आपके सिवा और कोई गुरु है नहीं है आप फे बिल्कुल अरहंत आप फे सम्यक संबुद आप फे विज्जाचर्न सांपान दहारी आप फे सुगत आप लोक विदु गुन धारी आप फे अनुत्री सारे लोगं सुधारने वाले आप फे सारे देव मानों का सास्ता जो संगदान दिया अभी ज्यान सुना सील सुरक्षा किया सारे पुन्य इस आप फे रहने वाले सबी लोगं को सबी देवताओं को देते हैं विष्णु देवराज जी इत्यादी सारे देवताओं को दिवे आयु प्राप्त हो दिवे वरन प्राप्त हो दिवे सुंदरता प्राप्त हो, दिवे सुक्सांपति प्राप्त हो, उनके नाम रोशन, उन सभी देवता हो, सुकी हो, सुकी हो, सुकी हो, सभी दुख से मुक्त हो जाए.